आज की इस वीडियो में मैं कमल सिंग आपके ले लेके आया हूँ 2017 की कुछ नई और बहुत ही रोचक खोज के बारे में दोस्तों सबसे पहले जिन्होंने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है वो सबस्क्राइब कर लें बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो जो भी नहीं आएगी आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा और इसके साथ ही वीडियो को भी लाइक करें और कमेंट करके हमको बताएं कि आपको ये वीडियो देखकर कैसा लगा किस प्रकार की जानकारी आप और हमसे चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं दूसरी दुनिया की खोज में लगे अंतरिक्ष वैग्यानिकों को एक महत्वपून सफलता मिली है वैग्यानिकों ने धर्ती की ही तरह दिखने वाले एक नए ग्रह की खोज दिए ये ग्रह जी दो नाम के सितारे की परिक्रमा कर रहा है और इन दोनों के बीच पी उतनी ही दुरी है इमिज क्याज़िद प्रियो शुरिय की तरह ही एक सितारा है इस ग्रह की खोज Kepler Telescope Kepler 452B की मदद से की गई है जो साल 2009 सेकंड दूसरी दुनिया की खोज में लगा हुआ है वेग्यानिकों के मुताबिक ये नया ग्रह हमारी पृत्वी से 1400 प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है नासा ने बताया कि इस नए ग्रह पर जीवन के लिए पर्याप्त परिस्थितियां मौजीद हैं इस ग्रह पर समुद्र वजवाला मुखी भी है और इसका गुरुत्वा कर्शन प्रित्वी से दो गुना है ये अपने सूर्य का एक चक्कर 385 दिनों में पूरा करता है वैग्यानिकों ने पाया है कि इस ग्रह के कई स्वभाव प्रित्वी से मेल खाते हैं इसे प्रित्वी का बड़ा भाई और जीदो को सूर्य का अप्भाई करार दिया गया है साल 2009 में शिरू किये गए कैपला मिशन का मकसद प्रित्वी के समान दूसरे ग्रह को खोजना था इस खोज के दोरान वैग्यानिकों को कई नए ग्रह और खगोली अगटनाएं देखने को मिली इस पूरे मिशन में अब तक नासा करीब 600 मिलियन डॉलर यानि की लगभग 3836 करोड रुप्य खर्च कर चुकी है ऐसे ही रोमान शक न्यूज खबर के लिए तो रंट सब्सक्राइब कर लीजिए